यह नमी इसमें से जा चुकी है तिवेर्स यह हमारी पिनिया तयार हो चुकी है आप चाहें तो इसमें एक्स्ट्रा काज्यू से या किस ये से इसको गार्णिश कर सकते हैं हेलो व्यूर्स स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल जली रेसिपी में एक बार फिर मैं आपके लिए लेकर कही हूँ एक ट्रडिशनल रेसिपी यह एक्चली मैंने मेरी नानी से सिखी थी तो हम बनाएंगे अज पंजाबी चावल की पिनिया और भिना यहां पर आधा ग्लास मैंने दूद लिया है आप एक कब दूद ले सकते हैं और इसमें हमने डालनी है दरदरी खुटी हुई काली मिर्च तो वह डालती थी खोप्रे को चक्कु से काटके मैंने कद्दुकस कर लिया है थोड़ा सा अच्छा टेक्स्चर देने के लिए और क्षुषी जो मेरी बेटी उसको बहुत पसंद है किशमिश बहुत अच्छा सा मिठास देती है इसको हम चक्कु से दो टुकडों में काटके डालेंगे दो या तीन जितना बारिक आप काटना चाहें इसको हम काटो मैं इसे 2-3 टुकडों में काटूंगे और बहुत असानी से कट जाती है और 750 ग्राम लिया है चावल का आटा उसी के साथ डालेंगे 200 ग्राम देसी घी तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी तो सबसे पहले कडाई को रखेंगे यहां पर और इसे गरम होने देंगे दूद और घी को हमें गरम करना है तो सबसे पहले हमने जो एक कप दूद लिया है उसको कर लेंगे गरम और उसी में डाल देंगे हमारा यह 200 ग्राम घी तो वियोर्स अगर आप सिर्फ जो है घी में बनाना चाहते हैं तो आप चाशनी का इस्तेमाल करें बूरा चीनी में लाने की जगा आप हलकी सॉफ्ट चाशनी बनाएं मतलब आपको एक तार से पहले की चाशनी चाहिए जिसमें कम पानी में बनी होई होनी चाहिए तो अब यह अच्छा से मैक हो चुका है इसे उतार लेंगे आँच से तो विर्स यह 750 ग्राम मैंने चावल का अटा लिया है और इसको फैला लिया है और अब इसमें दूद और घी का यह मिश्रन डाल देंगे और इसको फटाफटिस में करेंगे मिक्स अब हमें इस चावल के अटे को ना भूनना है और उसी कडाई में भूनेंगे तो इसको दोनों हाथों से इस तरीके से मसल ना है तो इसमें क्या है यह बिलकुल बुठलिया नहीं बनेंगे एक सार हो और नॉमली इसमें चावल की पिनियां जब हम बनाते हैं तो रंग चेंज नहीं होता है सिर्फ खुश्बू से पता चल जाता है कि चावल का अटा जो भून चुका है तो विर्स अब हमने कर लिए इसको मिक्स अब लेनी आपको इस तरह की कोई छालनी जैसे हम मोहन धालनी मनाते हैं तो उस तरीके से हमें इस चालनी में से इस मिश्रन को निकाल रहे हैं ताकि कोई भी गुठली ना रहे तो वे इस उसी कड़ाई को जिसमें हमने दूद और घी का मिश्रन तयार किया था चड़ा दे लिए अब इसमें बिलकुल हलकी हलकी आज पर जो हमने आटा त आटे का बढ़िया तरीके से सिख जाएगा तो यह अच्छे से बुर्बुरा हो चुका है और जो हमने दूद इसमें एड़ किया था उसकी नमी इसमें से जा चुकी है तो अब इसे हम अलग रख लेंगे और दूसरे बैच को भून के तयार करेंगे और इसको पहचानने की एक तरीका है कि अगर चावल का भूना या नहीं भूना तो तो इसलिए अगर आप पहली बार बना रहे हैं तो आपको ज्यादा फरक नजर आएगा नहीं लेकिन आप कई बार बनाएंगे तो आप यह चीज़ आसानी से आपके आंखे अगे अधेंटिफाई कर लेंगी तो एक तरीका तो यह है कि इसको स्मयल करके देखें तो बिल्कु यह से पके चावल होते हैं वैसी सूंदी-सूंदी खुचबू इसमें सूटने लगेगी इसी कडाई में हम लोग यह जो खोपरा लिया था और काजू जो मैंने बारीक-बारीक तोड लिये थे तो इनको भून लेंगे हलका साथ एक साथ और इसी के साथ लास्ट स्टैप में डाल दूँगी यहां पर किश्मिश नसा चलाना है और यह हो गया है और इसे अलग से प्लेट में निकाल ले तो वियर्स अब इसमें हम चीनी मिलाएंगे यह गरम-गरम मिश्रेल है और बांदे से पहले तो इसमें हमें लेनी है 300 ग्राम चीनी आप ज्यादा पसंद करते हैं तो ज्यादा एड कर लें तो मैं यहां पर 300 ग्राम के करीब चीनी इसमें डाल देती हूँ मिक्स हो गया है अब इसमें हम डालेंगे एक चमच के करीब दर्दरी कुटी हुई काली मिर्च और काली मिर्च का तेस्ट इसके साब बहुत अच्छा लगता है और यह भुना हुआ कोकोनट और किश्मिश और काजू हमने मिला दिये अब इससे अच्छे से करना है पहले मिक्स तो यहां पर मैं इसमें एक टेबल स्पून घी मिक्स कर रही हूं तो इसमें उतना ही पानी हम छीटा देंगे कि कि जितना यह बंदना शुरू हो जाए तो यहां मैंने आदा ग्लास पानी लिया है और इसको सिर्फ एक बार हाथ से इसमें छिड़क रही हूं और आधे में से भी न हम आदा ग्लास पहले यूज करेंगे और इसको इस तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे एक सार कर लें वियो तीन बटे चार गिलास या पोना गिलास या एक कप पानी हमने इसके अंदर मिलाया है उनको आपने इस तरह से हाथ में लेना है और फटा-फट से पिनिया बांध लेनी है आप चाहें तो थोड़ा सा इसमें हाथ में देशी घी लगा ले तिवेर्स यह हमारी पिनिया तयार हो चुकी है आप चाहें तो इसमें एक्स्ट्रा काजू से या किश्मिश से इसको गार्णिश कर सकते हैं तो वैसे इसकी जरुरत नहीं पड़ेगी क्योंकि इसमें वैसे ही काजू और किश्मिश खूद दिख रहे हैं तो एक चीज और वियर्स आपने पानी डालके जब हम से बानते हैं तो यह खराब नहीं होगी क्योंकि चावल का जो नेचर होता है पानी सोखने का तो वो तरन सोख लेता है और यह बंद जाती है और धीरे धीरे जैसे जैसे यह पुरानी होती जाएंगी तो अपने आप मौश्चर इसमें जो हो कम होता रहेगा बस इसको एकद झाल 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 झाल